दोस्तों, अगर मैं आपको बोलूं कि ऑनलाइन पैसे कमाने का एक ऐसा शानदार और रियल तरीका भी है जिसमें ना तो दोस्तों आपको किसी भी प्रकार का कोई यूट्यूब चैनल बनाना है और ना दोस्तों आपको उसमें वीडियोस अपलोड करने, ना दोस्तों आपको किसी भी प्रकार का ब्लॉग बनाना है और ना उसमें आपको ब्लॉगिंग करनी है और ना ही दोस्तों आपको अमेज़न या फ्लिपकार्ट जैसी कंपनीज के साथ Affiliate marketing करनी है, बल्कि पैसे कमाने का ये ऐसा शानदार और 100% रियल तरीका है जिसपे दोस्तों अगर आप काम करते हैं तो आपको हर महीने कम से कम पचास हजार से एक लाख या डेढ़ लाख रुपए भी मिलेंगे और ये 100% रियल तरीका है। आप जानते हैं कौन सा तरीका है? नहीं जानते तो मैं आपको बता देता हूं। इस तरीके का नाम है दोस्तों shopify dropshipping. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल, मैं हूं एक डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट और आज की इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं complete Shopify dropshipping business को। देखिए दोस्तों, आज का ये वाला वीडियो मैं आपके लिए पांच स्टेप में बना रहा हूं। सबसे पहले स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप घर पे बैठे बैठे shopify dropshipping business को स्टार्ट करना चाहते हैं तो shopify का जो स्टोर है वो आप कैसे बना सकते हैं, उसकी जो कंप्लीट सेटिंग्स है उनको आप कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। दूसरे स्टेप में दोस्तों मैं आपको यह भी बताऊंगा कि shopify dropshipping business को अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो उसके लिए कौन-कौन से ऐसे एप्लीकेशन है जो आपको इंस्टॉल करने अपने स्टोर के अंदर। और तीसरे स्टेप में दोस्तों मैं आपको यह भी बताऊंगा कि अगर आपने स्टोर बना लिया तो अब आप प्रोडक्ट वहां पे कैसे इंपोर्ट करेंगे, कौन सा ऐसा एप्लीकेशन है जिससे आप प्रोडक्ट ले सकते हैं, उनको बेच के पैसा कमा सकते हैं। अगले स्टेप में दोस्तों मैं आपको यह भी बताऊंगा कि ऐसे प्रोडक्ट आप कहां से और कैसे रिसर्च करेंगे जो विनिंग प्रोडक्ट होते हैं, जिनकी ज्यादा सेल आती है। और लास्ट स्टेप में दोस्तों मैं आपको यह भी बताऊंगा कि अगर आपने स्टोर बना लिया, उसमें प्रोडक्ट इंपोर्ट कर लिए, कंप्लीट प्रोडक्ट रिसर्च भी कर लिया, तो अब आप उनका प्रमोशन कैसे करेंगे, अपने स्टोर को ज्यादातर लोगों तक कैसे पहुंचाएंगे, सेल कैसे लाएंगे और पैसे कैसे कमाएंगे। तो अगर दोस्तों आप भी एक बिगनर है, आप shopify dropshipping के बारे में कुछ भी नहीं जानते, आपको जीरो नॉलेज है, तो आज का ये वाला वीडियो आप एंड तक देख लो। आज इस वीडियो में shopify dropshipping का एक एक कण मैं आपको खोल के इस वीडियो में सिखाऊंगा और वो भी अगले 40 से 50 मिनट में। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना अगर आप shopify dropshipping को कंप्लीट सीखना चाहते हैं तो। एंड एक और रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो में, देखिए अगर आपको लगता है ना कि वीडियो और चैनल आपके लिए काम का है तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना एंड मेरे साथ कनेक्ट होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए दोस्तों अब हम शुरुआत करते हैं वीडियो की और अब सीखते हैं shopify dropshipping से पैसे कमाना। तो देखिए दोस्तों, अगर आपको shopify dropshipping स्टार्ट करनी है और इससे पैसे कमाने हैं ना आपको बहुत सारे, तो आपको स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ेगा और अपने माइंड को क्लियर कर दो यहां पे एंड यहीं पर रहो और कहीं पे मत जाना ताकि आपको सारी चीजें समझ में आ जाए, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, अगर आप shopify dropshipping स्टार्ट करना चाहते हो तो आपके लिए पहला स्टेप यह होता है कि आपको यहां पे अपना एक स्टोर सेटअप करना होता है। स्टोर का मतलब है वेबसाइट बनानी है और उसमें कुछ सेटिंग्स भी आती है जिनको भी आपको कंप्लीट करना है। तो चलिए गूगल पे जाना है आपको और सिंपली यहां पे आपको क्या करना है, आपको डालना है दोस्तों shopify और सिंपली सर्च बटन पे क्लिक करना है। आपको इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा मैं, वहां पे डायरेक्ट क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप वेबसाइट पे विजिट कर लोगे जहां से आपको फ्री ट्रायल मिलेगा, ठीक है। अब यहां पे देखिए दोस्तों shopify का जो वेबसाइट है वो भी आ रहा है, सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है और जैसे दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे आप देखिए यहां पे आपके सामने shopify.com का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से क्लिक करते ही इस पे आ जाओगे आप, ठीक है। अब दोस्तों अगर आप shopify वेबसाइट पे पहली बार आए हो और इसके बारे में आप जानकारी चाहते हो तो आप इसके ऊपर एक बार विजिट कर लेना, थोड़ी सी जानकारी रीड कर लेना, आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्या है। वैसे मैं आपको बता दूं shopify dropshipping एक ऐसा बिजनेस होता है जिसमें आपको अपना एक स्टोर या वेबसाइट बना के किसी और कंपनी के प्रोडक्ट को किसी कस्टमर को बेचना है, बीच में कमीशन जो आपके लिए आएगा वो आपका पैसा है और इसको पूरे कॉन्सेप्ट को shopify dropshipping बिजनेस बोलते हैं। इसमें आपका कुछ नहीं होता, दूसरों का आपको बेचना है और आपको सिर्फ पैसे कमाने हैं, ठीक है। अब आपको कमाने कैसे हैं वो मैं आपको बता देता हूं। देखिए सबसे पहले तो आपको यहां पे जाना है लॉगिन बटन पे या फिर दोस्तों स्टार्ट फ्री ट्रायल वाला जो बटन दिया गया है इस पे आपको क्लिक करना है और इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपके सामने देखिए स्टोर बनाने का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। तो यह हमारा पहला स्टेप रहेगा, इस चीज का ध्यान रखना। अब यहां पे देखिए दोस्तों आपको आ, कुछ सवाल आपसे पूछ रहा है Shopify, let's get started, which of this best describe to you. तो यहां पे I am just starting पे क्लिक करना है आपको और सिंपली नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। दूसरा ऑप्शन आ रहा है दोस्तों यहां पे where where would you like to sell, मतलब आप कहां बेचना चाह रहे हैं। तो यहां पे ऑनलाइन स्टोर, एग्जिस्टिंग वेबसाइट और blog, online market places and यहां पे और ऑप्शंस भी आ रहे हैं। तो यहां पे हम ये वाला ऑप्शन चूज करेंगे। उसके बाद दोस्तों सिंपली नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं अब आता है यहां पे what do you plan to sell first, मतलब आप सबसे पहले क्या बेचेंगे। तो यहां पे देखिए आ रहा है प्रोडक्ट आई बाय और मेक माई सेल्फ। तो हमारे पास खुद के प्रोडक्ट तो है नहीं क्योंकि हम shopify dropshipping कर रहे हैं, इसमें हमें खुद के प्रोडक्ट नहीं चाहिए होते हैं, ठीक है, हम किसी और के प्रोडक्ट ही बेचते हैं। तो यहां पे हमारे पास ऑप्शन आएगा dropshipping प्रोडक्ट, तो हम यहां पे ये वाला ऑप्शन चूज कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट बटन पे दोबारा से क्लिक कर देंगे। अब यहां पे आ रहा है कि आपका लोकेशन पूछ रहा है कहां आप अपना बिजनेस लोकेट कर रहे हैं। तो यहां पे इंडिया, अगर आपका और कोई कंट्री है तो वो कंट्री ही आपको यहां पे चूज करना है, इस चीज का ध्यान रखना। उसके बाद दोस्तों दोबारा से नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है आपको। जैसे दोस्तों अब आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे अब यहां पे दोस्तों आपके लिए आ जाएगा साइन अप ऑप्शन, ठीक है। तो यहां पे देखिए दोस्तों आपके पास साइन अप ऑप्शन आ चुका है, क्रिएट ए shopify अकाउंट। अब इसमें देखिए shopify अकाउंट बनाने के तीन चार ऑप्शंस हैं। आप ईमेल से बना सकते हैं, sign up with Apple account and यहाँ पे फेसबुक और गूगल ऑप्शन आ रहा है आपके पास। तो यहाँ पे मैं करूंगा साइन अप विथ गूगल, और जैसे दोस्तों आप साइन अप विथ गूगल करेंगे आ, ये ऑटोमेटिकली आपको रिकमेंड करेगा जहां पे आप अपने एक जीमेल अकाउंट का लॉगिन यूज कर सकते हैं यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे इस आ, वाले जीमेल अकाउंट का यूज कर लेता हूं, और जैसे दोस्तों मैं इसका अकाउंट यहाँ पे यूज करूंगा, यहाँ पे देख सकते हैं आ, मेरे पास कंफर्म बटन आ रहा है, तो यहाँ पे मैं कंफर्म बटन पे क्लिक कर देता हूं। जैसे दोस्तों आप कंफर्म बटन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आ रहा देखिए ऐड अकाउंट, तो मैं यहाँ पे ऐड अकाउंट पे क्लिक कर देता हूं। और जैसे दोस्तों आप कंफर्म बटन पे क्लिक करोगे, जैसे देखिए कंफर्म बटन पे क्लिक करते ही यहां पे देखिए अब आपका जो स्टोर है वो बनना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। ये देखिए बिल्डिंग और स्टोर ऑलमोस्ट डन, और हमारा जो स्टोर है ना shopify dropshipping का, वो हमारे लिए यहां पे बन रहा है, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप हमारा क्या था, हम shopify का स्टोर कैसे बना सकते हैं वो हम सीख रहे हैं यहां पे। एंड आई होप आपको डाउट नहीं होगा। किसी को भी डाउट है, कंफ्यूजन है, डोंट वेरी, आप कमेंट बॉक्स में जाइए, मुझे कमेंट करिए, हम कोशिश करेंगे आपको रिप्लाई करने की ताकि आपके डाउट्स क्लियर हो। एंड वन मोर थिंग, आप चाहो तो हमारी टीम को कांटेक्ट कर सकते हो। हमारा एक कोर्स है complete about Shopify dropshipping, वो आप परचेज कर लो, सारे डाउट्स वैसे ही आपके क्लियर होने वाले हैं। कंप्लीट ड्रॉप शिपिंग कोर्स आपके लिए मैंने बना के रखा है, ठीक है। तो यहां पे देख सकते हैं हमारा जो स्टोर डिजाइन का काम था, पहला स्टेप था हमारा shopify dropshipping का, वो कंप्लीट हो गया। अब स्टोर देखिए कैसे दिखता है आपका, वो आप देख लीजिएगा। यहां पे ऑनलाइन स्टोर पे आप जैसे क्लिक करेंगे, यहां पे साइड में आपका न्यू टैब खुल जाएगा और ये देखिए इस प्रकार से आपका जो shopify का स्टोर है वो बन गया है। तो यहां तक आपका जो पहला स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है। इस चीज का ध्यान रखना, अपने दिमाग में टिक कर लेना कि पहला स्टेप कौन सा था। हमारा पहला स्टोर स्टेप था shopify का स्टोर बनाना, तो वो हमारा बन गया है, राइट। अब चलते हैं हम लोग आ, इसके आ, अगले पार्ट पे। वैसे हमारा दूसरा स्टेप अभी नहीं आ, हम लोग ऐड करेंगे ऐप इंस्टॉल वाला। shopify dropshipping का स्टोर बनने के बाद देखिए इसकी जो सेटिंग्स वगैरह हैं वो कैसे होगी वो भी हम यहाँ पे पहले सीख लेते हैं। उसके बाद हम ऐप इंस्टॉल करेंगे और बाकी के जो स्टेप है उनको हम आगे करेंगे। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, मैं इसका डैशबोर्ड आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। डैशबोर्ड में देखिए यहां पे आप जैसे आएंगे shopify स्टोर पे, यहां पे आपका होम आता है, यहां पे आपके ऑर्डर्स आते हैं, जितने भी आपके पास ऑर्डर्स रिसीव होंगे वो यहां पे आपको दिखेंगे। एंड प्रोडक्ट्स यहां पे आपको दिखेंगे, जो भी प्रोडक्ट वगैरह आप ऐड करेंगे वो सब यहां पे दिखेंगे आपको। कलेक्शन यहां पे दिखेगा, इन्वेंट्री भी आपको यहां पे दिखेगी और परचेज ऑर्डर वगैरह सब कुछ यहां पे आपको दिखेगा। कस्टमर्स का डेटा यहां पे आपको दिखेगा, जो भी आपके कस्टमर्स होंगे वो सब कुछ यहां पे दिखेगा। एंड एनालिटिक्स ये आपको दिखेगा यहां पे। एनालिटिक्स का मतलब होता है कि कितने लोग आपके स्टोर पे आए, कितनी सेल हुई, इस महीने कितना कमाया, अगले महीने कितना कमाया, ये वगैरह वगैरह सारी डिटेल आपको यहाँ पे देखिए एनालिटिक्स में देखने को मिलती है, जिससे और भी आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं अबाउट योर स्टोर, राइट।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगला ऑप्शन आता है मार्केटिंग का। देखिए जो भी आप मार्केटिंग करेंगे मतलब सेल करने के लिए, तो मार्केटिंग के जो एनालिटिक्स है वो यहाँ पे आपको दिखेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आता है यहाँ पे डिस्काउंट का। अगर आप चाह रहे हो कि डिस्काउंट ऑफर करें आप अपने कस्टमर्स को, तो यहाँ पे डिस्काउंट कोड को क्रिएट कर सकते हैं आप, राइट। अगला है यहाँ पे ऑनलाइन स्टोर, जिसमें आप अपने स्टोर देख सकते हैं। एंड उसके बाद दोस्तों आपके पास यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन भी दिया गया है, जहां से आप अपने स्टोर में ऐप्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। डोंट वरी, मैं ये आपको नेक्स्ट स्टेप में बताने वाला हूं, बिकॉज ऐप्स जो है हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। विदाउट ऐप्स हम लोग shopify dropshipping बिजनेस को स्टार्ट ही नहीं कर सकते, ये आप अच्छे से समझ लीजिएगा, राइट। अब इसकी जो सेटिंग्स है वो भी हम देख लेते हैं। सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग्स पे, और जैसे दोस्तों आप सेटिंग्स पे क्लिक करोगे, इसकी जो इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है वो मैं आपको बता देता हूं। जैसे सेटिंग्स कंप्लीट होगी हमारा स्टोर बनके रेडी हो जाएगा, राइट। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, स्टोर यहां पे सेटिंग्स में आ रहा है जनरल सेटिंग्स, स्टोर नेम आ रहा है आपके पास। तो जो भी आपको अपना स्टोर का नेम रखना है वो आप यहां पे रख लीजिएगा। जैसे मैं यहां पे रख लेता हूं वॉक्स मार्ट, ठीक है, वॉक्स मार्ट रख लेता हूं, सॉरी यहां पे रख रहा हूं मैं वॉक्स मार्ट, राइट। स्टोर का फोन नंबर अगर आपको रखना है तो रख सकते हो। ईमेल आपकी ये हो गई, मैं इसको सेव बटन पे क्लिक कर देता हूं। पहली सेटिंग्स कंप्लीट हो गई आपकी जनरल सेटिंग्स। इसके अंदर देखिए स्टोर के अंदर डिफॉल्ट कुछ सेटिंग्स भी आती हैं, इनको अगर आप चाहो तो चेंज कर सकते हो। आ, वैसे ये ऑटोमेटिकली हो जाती है आपकी, तो इनको चेंजेस मत करिएगा, मैं आपको यही बोलूंगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके पास प्लान्स का। देखिए आपका जो shopify के अंदर अभी जो प्लान चल रहा है ना, वो चल रहा है थ्री डेज का ट्रायल, ठीक है। पहले तो shopify ने ट्रायल बढ़ा दिया था पंद्रह दिन का, बट अभी वापस से इसको कम कर दिया है, थ्री डेज का ट्रायल कर दिया है यहाँ पे। तो जैसे ही आपका थ्री डेज का ट्रायल खत्म होता है ना, आपको यहाँ पे देखिए एक प्लान चूज करना पड़ेगा, और वो प्लान रहेगा दोस्तों बीस रुपए मंथली, मतलब आपको एक महीने बीस रुपए देना पड़ेगा, और उसके बाद फिर आपको जो है अलग चार्ज देने पड़ेंगे। तो यहां पे आपको प्लान चूज करना पड़ता है, और ये कब करना पड़ेगा, आपका थ्री डेज का ट्रायल खत्म होने के बाद, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका बिलिंग का। तो जो भी आप प्लान वगैरह यहाँ पे ऐड कर रहे हैं उसकी बिलिंग यहाँ पे आपको करनी है। यहाँ पे आपका पूरा बिलिंग जो सिस्टम है वो यहाँ पे ऐड बिलिंग मेथड जो है आपको दिख रहा है, तो आप अपना बिलिंग मेथड यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जिसमें क्रेडिट कार्ड और यूपीआई आपको दिया गया है। कोई भी चाहो तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो और उससे आप अपना पेमेंट यहाँ पे कर पाओगे। अगला आता है दोस्तों यूजर एंड परमिशन। अगर आप चाहो तो अपने स्टोर की किसी को परमिशन देना तो आप यहां से दे सकते हो उसको परमिशन, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आता है यहाँ पे आपके पास पेमेंट्स। अब ये वाला जो पेमेंट्स है ना दोस्तों, ये वाला पेमेंट वो है जिसमें आप लोगों से पेमेंट ले रहे हैं, मतलब कोई भी बंदा आपका प्रोडक्ट परचेज करेगा तो आप यहां पे उनसे पेमेंट ले सकते हैं। अब देखिए दोस्तों यहां पे एक तो ये ऑप्शन आता है चूज ए प्रोवाइडर। आपको क्या करना पड़ेगा, एक पेमेंट गेटवे लगाना पड़ेगा, ठीक है, जिसमें पेमेंट गेटवे आपको लेना पड़ेगा, ठीक है, ऑटोमेटिकली नहीं आता, आपको लेना पड़ेगा किसी थर्ड पार्टी कंपनी से, रेजर पे से, इजी पे से, या फिर ईज बस से, या फिर किसी भी और पेमेंट गेटवे से ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
दूसरा एक ऑप्शन आता है, यहाँ पे मैनुअल पेमेंट मेथड ऐड कर सकते हो और कैश ऑन डिलीवरी यानी सीओडी एक्टिवेट कर लो ताकि आपका जो स्टोर है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। वैसे सीओडी में ज्यादा ऑर्डर निकलेंगे आपके, इस चीज का ध्यान रखना, तो मैं यहाँ पे सीओडी स्टार्ट कर रहा हूं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपके पास आता है चेकआउट ऑप्शन, मतलब चेकआउट की जो सेटिंग्स है वो आप यहाँ पे देख लीजिएगा कि चेकआउट में आपको क्या-क्या रिक्वायरमेंट है वो आप यहाँ पे देख लीजिएगा। जैसे कस्टमर इंफॉर्मेशन में आपको चाहिए ओनली रिक्वायर्ड लास्ट नेम, तो मैं यहाँ पे करूंगा फर्स्ट एंड लास्ट नेम। उसके बाद दोस्तों कंपनी नेम जो होगा वो ऑप्शनल रखेंगे। एड्रेस जो सेकंड लाइन है उसको रिक्वायर्ड कर दीजिएगा, ठीक है। एंड उसके बाद दोस्तों शिपिंग एड्रेस को भी रिक्वायर्ड कर दीजिएगा, ठीक है। अदरवाइज आपके पास होगा ही नहीं तो फिर आप क्या करेंगे, तो मैं इसको ऑप्शनल कर देता हूं, ये रिकमेंडेशन है। उसके बाद दोस्तों मार्केटिंग ऑप्शंस में आप चाहो तो ईमेल और एसएमएस दोनों भेज सकते हो। टिपिंग ऐड करना है आपको तो टिपिंग ऐड कर सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगली सेटिंग्स आती है, इसको तो एक बार सेव कर दीजिएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे देखिए सेटिंग्स को सेव कर दिया है। सेटिंग्स को सेव करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, अगली सेटिंग है दोस्तों आपके पास कस्टमर अकाउंट, तो मैं कस्टमर अकाउंट पे क्लिक कर देता हूं और यहां पे देखिए कुछ ये न्यू आ गया है, choose which version of customer account to link. तो यहां पे दो ऑप्शन है आपके पास, न्यू वाला रिकमेंडेशन है तो हम यहां पे न्यू वाला ही रखेंगे। उसके बाद दोस्तों आता है शिपिंग एंड ड्यूटीज, तो ये जो शिपिंग एंड ड्यूटीज वगैरह है वो ऑटोमेटिकली वैसे स्टार्ट हो जाती है आपकी, ऑटोमेटिकली सारी चीजें लग जाती हैं, तो मैंने इसको छोड़ दिया। टैक्स एंड ड्यूटीज भी आप चाहो तो अपने जो स्टेट है, जो अपना सिटी है, जो अपना कंट्री है, उसके अकॉर्डिंग लगा दीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। ऑटोमेटिक टैक्स जो है ऐड करने के यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन भी दिए गए हैं, उनको चाहो तो यहाँ पे आप ऐड कर दीजिएगा ताकि आपके ऑटोमेटिक टैक्स वगैरह ऐड हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों लोकेशन ऑप्शन आ रहा है, तो इस ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। मार्केट है, ऐप्स एंड सेल्स चैनल्स हैं, ये इतने सारे इंपॉर्टेंट नहीं है। ये आ रहा है आपके पास पॉलिसीज, तो इसको आप एक बार देख लीजिएगा, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो पॉलिसीज में देखिए दोस्तों, अगर आप चाहो तो शिपिंग पॉलिसीज वगैरह सेट कर लीजिएगा, सारी पॉलिसीज, जैसे रिटर्न एंड रिफंड पॉलिसीज है तो इसको हम सेट करेंगे, इंसर्ट फ्रॉम टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे और इसको पब्लिश कर देंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ रहा है आपके पास टर्म्स एंड कंडीशंस, तो इसको भी आप चाहो तो इंपोर्ट कर सकते हो और इसको भी पब्लिश कर सकते हो, राइट। यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आ रहा है शिपिंग पॉलिसीज, तो शिपिंग पॉलिसीज आपको लिखनी पड़ेगी खुद से बिकॉज ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहाँ पे फिर आ रहा है आपके पास कॉन्टैक्ट वाला, तो इसमें भी आप टेम्पलेट से ले सकते हो और इसको पब्लिश कर सकते हो। तो ये आपकी पूरी पॉलिसीज वगैरह कंप्लीट हो चुकी है एंड लगभग लगभग आपकी जो सेटिंग्स हैं वो सारी की सारी यहाँ पे हो चुकी है। आपका सेटिंग होने के बाद आपका जो स्टोर है वो भी बन के रेडी हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप shopify dropshipping बिजनेस को स्टार्ट कर रहे हैं तो आपका जो स्टोर है वो कंप्लीट बन जाता है, राइट।
अब चलते हैं दोस्तों हम दूसरे स्टेप पे। दूसरा स्टेप क्या है दोस्तों हमारा? दूसरा स्टेप है कि हम यहाँ पे कौन-कौन से ऐसे एप्लीकेशन है जिनको इंस्टॉल करेंगे और उन एप्लीकेशन की मदद से हम अपने स्टोर को रन करेंगे। तो देखिए एक सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे एप्लीकेशन और, और भी कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है उनको हम देख लेते हैं। यहाँ पे हम जाएंगे ऐड एप्स पे और ऐड एप्स पे जाने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है उनको देख लेते हैं। यहाँ पे shopify ऐप स्टोर पे मैं क्लिक करूंगा और जैसे दोस्तों shopify ऐप स्टोर पे मैं क्लिक करूंगा मेरे पास इसके जो एप्लीकेशन स्टोर है ना वो मेरे पास खुल जाएगा। तो कौन-कौन से यहाँ पे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, क्यों इंस्टॉल करने हैं, उसका रीजन क्या है वो भी मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो आते हैं दोस्तों यहाँ पे फेसबुक और इंस्टाग्राम वाला, ये इंस्टॉल कर लीजिएगा। इसका इंस्टॉल करने का रीजन क्या है? इंस्टॉल करने का ये रीजन है कि अगर आप यहां पे इसको इंस्टॉल करेंगे तो इस ऐप की मदद से डायरेक्ट आप क्या कर सकते हो, फेसबुक और इंस्टाग्राम को अपने स्टोर से कनेक्ट कर सकते हो और वहां पे आप मार्केटिंग कर पाओगे फेसबुक इंस्टाग्राम पे। तो यहां पे देखिए मैंने इस एप्लीकेशन को यहां पे इंस्टॉल कर लिया। दूसरा कौन सा है, वापस से बैक बटन पे प्रेस करेंगे, यहां पे दूसरा है गूगल एंड यूट्यूब, इसको भी इंस्टॉल करना है। और इसको इंस्टॉल करने का रीजन यह है कि हम अपने स्टोर को डायरेक्टली कहां से कनेक्ट कर सकते हैं, हम यूट्यूब का जो गूगल एड्स हैं और यूट्यूब वगैरह प्लेटफॉर्म पे, सभी प्लेटफॉर्म्स पे जहां पे हम एड रन कर सकते हैं गूगल एड्स की मदद से, वहां पे हम अपने स्टोर को डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो ये वाला भी हमें इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो मैंने इसको भी इंस्टॉल कर लिया, ठीक है। यहां पे देखिए फेसबुक और इंस्टा, इंस्टाग्राम का गेट स्टार्टेड आ गया, इसको मैंने पिन कर दिया। उसके बाद दोस्तों यहां पे देखिए गूगल वाला इंस्टॉल हो गया, ये भी मेरे पास आ चुका है सेटअप करने का ऑप्शन, इसको भी मैं यहां पे पिन कर देता हूं, ठीक है। उसके बाद दोबारा से फिर स्टोर में जाना है, मैं बैक बटन पे प्रेस कर देता हूं और यहां पे देखिए कुछ और एप्लीकेशन है, जैसे इंस्टाग्राम फीड वाला भी है, आ, इसको चाहो तो आप इंस्टॉल कर सकते हो। एंड यहां पे देखिए कुछ और एप्लीकेशंस भी हैं जो आप चाहो तो इंस्टॉल कर सकते हो, बट ये मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। एक एप्लीकेशन और आपको इंस्टॉल करना है और वो है दोस्तों रोपोसो क्लाउड, ठीक है। तो यहां पे क्या करना है, आपको जाना है और सर्च करना है रोपो, ठीक है, रोपोसो, ठीक है, Roposo cloud dropshipping. Simply search button पर क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों सर्च बटन पर क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए आ रहा है रोपोसो क्लाउड dropshipping, तो मैं सिंपली इस पर क्लिक कर रहा हूं और यहाँ पे इंस्टॉल बटन पे क्लिक कर रहा हूं। जैसे दोस्तों आप इंस्टॉल बटन पे क्लिक करेंगे, रोपोसो क्लाउड भी हमारे ऐप जो स्टोर है उसमें देखिए यहाँ पे इंस्टॉल होने के लिए आ चुका है, तो मैं इसको भी यहाँ पे इंस्टॉल कर लेता हूं। अब इसको इंस्टॉल करने का क्या रीजन है? इसको इंस्टॉल करने का रीजन है कि हम रोपोसो क्लाउड से प्रोडक्ट को इंपोर्ट कर सकते हैं, प्रोडक्ट्स को लेके आ सकते हैं और इन्हीं प्रोडक्ट्स को फिर हम बेच के पैसा भी कमा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए कौन-कौन से एप्लीकेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट थे वो मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिए। एक बार मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूं और आपको बता देता हूं कि कौन-कौन से एप्लीकेशन को हमने इंस्टॉल किया है। हमने यहाँ पे गूगल यूट्यूब को इंस्टॉल किया है और उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारे पास रोपोसो और फेसबुक वाला जो है ऐप हमारे पास इंस्टॉल हो चुका है। तो ये हमारे पास दो तीन एप्लीकेशन थे जो इंपॉर्टेंट थे, उनको हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है, राइट। तो ऐप कौन कौन से इंस्टॉल करने हैं आपके स्टोर में, पहले आई थिंक वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब चलते हैं दोस्तों हम थर्ड स्टेप पे। थर्ड स्टेप क्या है? थर्ड स्टेप है दोस्तों हमारा प्रोडक्ट इंपोर्ट। अगर हमने shopify का एक स्टोर बना लिया तो इस स्टोर के ऊपर हमें प्रोडक्ट भी चाहिए बेचने के लिए और पैसा कमाने के लिए। तो हमारे पास तो मान के चलो प्रोडक्ट है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, हम किसी एप्लीकेशन का इस्तेमाल करेंगे जिस एप्लीकेशन से हमें प्रोडक्ट्स मिल जाए। और वो एप्लीकेशन है दोस्तों यहां पे हमारे पास रोपोसो क्लाउड। देखिए रोपोसो क्लाउड एक ऐसा एप्लीकेशन है जो हमें क्या करता है, प्रोडक्ट देता है shopify dropshipping के माध्यम से बेचने के लिए और बीच में कमीशन ऐड करके पैसे कमाने के लिए। तो इस एप्लीकेशन को देखिए मैंने यहां पे इंस्टॉल कर लिया है। इंस्टॉल करने के बाद यहां पे रोपोसो क्लाउड को सेटअप करना पड़ेगा, आपके स्टोर के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा एंड उसके बाद फिर आप जो है अगला प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहां पे इसको कैसे कनेक्ट करेंगे। सबसे पहले देखिए दोस्तों यहां पे आपको क्या करना है, आपका जो नंबर है वो डालना पड़ेगा, एक नंबर आपको डालना पड़ेगा। तो मैं यहां पे नंबर डाल देता हूं, ठीक है। तो यहां पे देखिए नंबर डाल दिया मैंने, गेट ओटीपी पे मैं क्लिक करता हूं। जैसे दोस्तों आप गेट ओटीपी पे क्लिक करोगे यहां पे आपके पास एक ओटीपी जाएगा, ठीक है। तो मैं वो ओटीपी ऐड कर देता हूं। यहां पे ओटीपी मेरे पास आ चुका है, मैंने यहां पे डाल दिया है। वेरीफाई एंड प्रोसेस बटन पे क्लिक कर देता हूं। जैसे दोस्तों वेरीफाई एंड प्रोसेस बटन पे क्लिक करोगे यहां पे देखिए ऑटोमेटिकली आ चुका है कि आपका जो shopify स्टोर है वो आप रोपोसो क्लाउड के साथ ऐड करना चाहते हैं क्या। तो यहां पे यस बटन पे क्लिक करना है आपको। और जैसे दोस्तों आप यस बटन पे क्लिक करोगे आपका ये वाला जो स्टोर है वो देखिए यहां पे ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। अगर आप चाहो तो इसका स्टोर नेम बदल भी सकते हो। जैसे यहां पे मैंने डाला था वॉक्स मार्ट, तो यहां पे वॉक्स मार्ट मैंने डाला और मैं यहां पे देखिए सबमिट बटन पे क्लिक कर देता हूं। जैसे दोस्तों सबमिट बटन पे क्लिक करोगे यहां पे आप देख सकते हैं अब आपका जो स्टोर है वो लिंक हो चुका है रोपोसो क्लाउड के साथ। और अब देखिए यहां पे जैसे रोपोसो क्लाउड को हम वेरीफाई करते हैं विथ फोन नंबर, तो हमारा जो अकाउंट है, जो डैशबोर्ड है, वो भी यहां पे ओपन हो चुका है। और इस एप्लीकेशन में देखिए आपके पास बहुत सारे प्रोडक्ट है, ट्रेंडिंग प्रोडक्ट है, मार्केट में बहुत ज़्यादा बिक रहे हैं, वो सब कुछ प्रोडक्ट यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। ज़्यादातर इनके पास चाइनीज प्रोडक्ट होते हैं जिनकी लोगों को बहुत ज़्यादा डिमांड होती है, मार्केट में वो बहुत ज़्यादा हमेशा ऑल टाइम बिकते रहते हैं। वैसे 90% आपको सारे प्रोडक्ट यहाँ पे मिल जाएंगे, अदरवाइज कोई प्रोडक्ट नहीं मिल रहा तो आप खुद का प्रोडक्ट भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा, राइट। तो थर्ड स्टेप आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि प्रोडक्ट आपके लिए आप अपना जो एप्लीकेशन है रोपोसो क्लाउड उसको कैसे वेरीफाई करेंगे। अब हम इसके अंदर यह भी सीख लेते हैं कि प्रोडक्ट को इंपोर्ट कैसे किया जाता है और उसके लिए कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट है।
वो हमें कंप्लीट करनी पड़ेगी प्रोडक्ट इंपोर्ट करने के लिए। देखिए, प्रोडक्ट इंपोर्ट करने के लिए सबसे पहले तो हमें समझना पड़ेगा कि रोपोसो क्लाउड जो है वो कैसे हैंडल किया जाता है, और उसके बाद हम इससे प्रोडक्ट इंपोर्ट करना सीखेंगे। देखिए, रोपोसो क्लाउड दोस्तों मैं आपको बता दूं एक ऐसा मार्केट प्लेस है जहां पे आपको कंप्लीट मैनेजमेंट डैशबोर्ड प्रोवाइड किया जाता है। ये सारा डैशबोर्ड यहां पे आपको देखने को मिल रहा होगा। जैसे मान लीजिए अगर आपके shopify स्टोर से यहां पे कोई भी ऑर्डर आता है तो उस ऑर्डर को यहां पे आप मैनेज कर सकते हैं। यहां पे देखिए पेंडिंग ऑर्डर आपको देखेंगे, आपके कंफर्म ऑर्डर यहां पे देखेंगे, जो शिप हो चुके हैं ऑर्डर वो देखेंगे, जो क्लोज होंगी डिलीवरीज वो यहां पे देखेंगी, ऑल ऑर्डर्स यहां पे आपको दिख जाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एनडीआर यहाँ पे आप मैनेज कर सकते हैं, जो भी एनडीआर आपका होगा आउट ऑफ डिलीवरी को यहाँ मैनेज कर सकते हैं, डिलीवर्ड प्रोडक्ट को और आरटीओ को यहाँ पे आप मैनेज कर सकते हैं। और मैनेज प्रोडक्ट्स का ऑप्शन भी यहाँ पे आपको दिया गया है, जिसमें आप अपने जो भी प्रोडक्ट वगैरह इंपोर्ट करेंगे उनको यहाँ से आप मैनेज कर सकते हैं। अगला ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पे सोर्स ए प्रोडक्ट। अगर आप चाहो तो एक प्रोडक्ट को सोर्स करवा सकते हो, मतलब रिक्वेस्ट कर सकते हो रोपोसो क्लाउड से, और वो आपको प्रोडक्ट यहाँ पे लाके देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सोर्स ए प्रोडक्ट का मतलब ये होता है। उसके बाद दोस्तों होता है आपके पास आरटीओ इंटेलिजेंट, अगर आप चाहो तो इसको भी यूज कर सकते हो, जिसमें ये होता है कि आप हाईएस्ट आरटीओ जो पिन कोड लिस्ट वगैरह है वो यहाँ पे इन्होंने दे रखी है, जिससे आप सतर्क हो, हो सकते हो, सतर्क हो सकते हो एक तरीके से कि यहां यहां पे आपको जो है अपना ऐड नहीं चलाना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपकी रिपोर्ट्स वगैरह दिखेगी, जो भी रिपोर्ट्स आपकी आती है, और यहाँ पे आपका जो पेमेंट ऑप्शन है वो दिखेगा, कितना पेमेंट आपको गया है कितना नहीं गया, वो सब कुछ यहाँ पे आपको पेमेंट ऑप्शन में दिख जाएगा, ठीक है। तो ये आपका रोपोसो क्लाउड का पूरा डैशबोर्ड है। अब रोपोसो क्लाउड से आप प्रोडक्ट इंपोर्ट कैसे कर सकते हैं अपने स्टोर में, वो सीख लेते हैं। देखिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पे कैटेगरीज दी गई है कि किस कैटेगरी के प्रोडक्ट आप इंपोर्ट करना चाहते हो। जैसे मान लो आप यहाँ पे होम से रिलेटेड प्रोडक्ट इंपोर्ट करना चाहते हो तो इस पे क्लिक करना, ब्यूटी से रिलेटेड तो यहाँ पे, और उसके बाद कार एंड बाइक एसेसरीज को इंस्टॉल यूज करना चाहते हो, प्रोडक्ट इंपोर्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे ये वाली कैटेगरी आपको दी गई है। जिम से रिलेटेड यहाँ पे आपको प्रोडक्ट मिलते हैं, फुटवेयर भी मिलते हैं आपको, एसेसरीज, ज्वेलरीज, किट्स और इलेक्ट्रॉनिक। इसके अलावा भी कुछ यहाँ पे आपको कैटेगरीज दी गई है। अगर आप चाहते हो तो अपने अनुसार कैटेगरी के अनुसार फिल्टर कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे देखिए आपको और भी कुछ प्रोडक्ट दिखेंगे और इनकी भी कैटेगरीज है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे आपको दिख रहा है व्हाट्स न्यू, मतलब यहाँ पे जो भी नए प्रोडक्ट आए हैं ना वो सबके सब प्रोडक्ट यहाँ पे आपको देखेंगे, ठीक है, रोपोसो क्लाउड में। मार्केट ट्रेंडिंग, जो मार्केट में अभी ट्रेंडिंग पे चल रहे हैं वो सारे प्रोडक्ट यहाँ पे दिखेंगे। देखिए ये कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिससे हेयर, हेयर मतलब हेयर को आसानी से रिमूव किया जा सकता है, तो ये प्रोडक्ट काफी यूजफुल लग रहा है मुझे। अगर आप चाहो तो इस तरीके से प्रोडक्ट को इंस्टॉल कर सकते हो, सॉरी जो है इंपोर्ट कर सकते हो। उसके बाद देखिए ये कोई ब्रश है जिसको भी देखिए आ, मतलब ये ट्रेंडिंग में चल रहा है अभी, ये कोई ब्रश है। ये वाला कोई प्रोडक्ट है जिस जो कार गैजेट है और ये भी ट्रेंडिंग में चल रहा है। ये वाला भी कोई प्रोडक्ट है जो भी ट्रेंडिंग में चल रहा है, ठीक है। इसी प्रकार से देखिए मोस्ट डिमांडेड जो प्रोडक्ट है वो यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। आ, इनको भी आप देख सकते हैं कि कौन कौन से प्रोडक्ट मोस्ट डिमांडेड है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। बेस्ट फॉर मानसून, जो मानसून के लिए यानी कि अभी जो टाइम चल रहा है उसके लिए कौन कौन से परफेक्ट प्रोडक्ट है वो यहाँ आपको यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। ये कोई छत्ता है, ये आपको दिख रहा है। इसी प्रकार से यहाँ पे देखिए कुछ आपको दिख रहा है एंड यहाँ पे भी आपको एक प्रोडक्ट दिख रहा है। इसी प्रकार से और भी देखिए यहाँ पे कुछ कैटेगरीज दिख रही है, जिन कैटेगरीज के अकॉर्डिंग आप जो है यहाँ पे प्रोडक्ट्स को देख सकते हैं, ले सकते हैं। अब जैसे मान के चलो मैं कोई यहाँ पे एक प्रोडक्ट ले लेता हूं, जैसे मान के चलो मुझे ये वाला प्रोडक्ट लेना है, ये वाला, ठीक है, मार्केट ट्रेंडिंग, कोई हेयर रिमूवल का कुछ है, ये ट्रिमर है, ये मुझे मान लो लेना है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूं और इस प्रोडक्ट को मान लो मुझे बेचना है। तो देखिए पहले क्या करना पड़ेगा हमें, अगर इसको मार्केट करना है प्रोडक्ट को, तो हम इसको पहले तो ये डाउनलोड कर लेंगे, ये वाला वीडियो, ठीक है। तो यहाँ पे इसका डाउनलोड बटन आ रहा है, या फिर यहाँ पे देखिए जाके आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि ये हमें मार्केटिंग में हेल्प कर, हेल्प करेगा। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पे कुछ और वीडियोस हैं, अगर आप चाहो तो इनको भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे एक और वीडियो है, अगर आप चाहो तो इसको भी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। काफ़ी सारे इन्होंने वीडियोस बनाए हैं, तो इन वीडियोस को आप जो है यहाँ पे देखिए इस प्रकार से डाउनलोड कर लीजिएगा, तो ये हमारी हेल्प करेंगे मार्केटिंग करने में, ठीक है। इस तरीके से आप इस इमेज को भी डाउनलोड कर लेना। तो जो जो नीड वाली चीजें हैं ना उनको आप डाउनलोड कर लेना, बिकॉज हम जब मार्केटिंग करेंगे तब हमारे लिए ये वाला जो ऐड है वो बनाने में काम आएगा, मार्केटिंग करने में काम आएगा ये सारा मटेरियल, राइट। अब आता है दोस्तों आपके पास यहाँ पे इस ऑर्डर का डिटेल आप देख लीजिएगा सबसे पहले कि इस प्रोडक्ट का नाम क्या है वो आप देख सकते हैं। प्राइस कितना, चार सौ चालीस रुपये है including GST and shipping charges. इसमें शिपिंग चार्जेस फिफ्टी नाइन रुपीज़ है और प्रोडक्ट प्राइस तीन सौ पिचासी रुपये और क्लाउड प्राइस जो है चार सौ चौवालीस रुपये जीएसटी लगा के अट्ठारह परसेंट जीएसटी भी इसमें इंक्लूड करी गई है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वालिटी अश्योर्ड प्रोडक्ट है ये, फ्री शिपिंग आपको इसमें मिल जाएगा, cash on delivery and five days का रिटर्न भी ऑप्शन भी ये प्रोडक्ट प्रोवाइड करता है। तो चलिए काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, इसको हम इंपोर्ट करते हैं। पुश टू shopify के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए दोस्तों आपका जो स्टोर है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो हमारा स्टोर था वॉक स्मार्ट, तो वॉक स्मार्ट मैंने डाला और चार सौ चालीस रुपए का ये, चौवालीस रुपए का ये प्रोडक्ट है। तो हम कैसे इसको इंपोर्ट करेंगे? देखिए इंपोर्ट करने से पहले हमें इस चीज का ध्यान रखना है कि हमें यहां पे हमारा मार्जिन ऐड करना है। मार्जिन का मतलब क्या है कि चार सौ चौवालीस रुपए तो ये उस बंदे को जाएंगे जो ये प्रोडक्ट यहां पे लिस्ट कर रखा है जिस बंदे ने, तो चार सौ चौवालीस रुपए तो उसके हो गए।
अब हमें हमारा पैसा कमाना है, मतलब हम मार्केटिंग भी करेंगे। मार्केटिंग के लिए मान लो हमारा सौ रुपये लग जाएगा यहाँ पे फेसबुक इंस्टाग्राम पे, और उसके अलावा और कोई चार्ज मान के चलो, मान लो वापस आ गया प्रोडक्ट तो वहां पे भी हमारा हमें फटका लग जाएगा। तो डेढ़ सौ रुपये तो ऐसे हमारे चले जाएंगे इस प्रोडक्ट पे, ठीक है। तो डेढ़ सौ रुपये तो वो हो गए, और दो सौ रुपये हमारा मार्जिन ऐड करके चलो, कितना हो गया, साढ़े तीन सौ रुपये और ऐड करना है, और साढ़े चार सौ रुपये का ये प्रोडक्ट ऑलरेडी है, ठीक है। तो कितना हुआ, साढ़े तीन सौ और साढ़े चार सौ, पाँच सौ और लगभग आठ सौ रुपये के समथिंग ये हो गया। बट थोड़ा सा हम कम कर लेते हैं, हम कर लेते हैं यहाँ पे सात सौ उनचास रुपये, ठीक है, सात सौ उनचास रुपये कर लेते हैं। अब सात सौ उनचास रुपये में देखिए कैसे होता है, जैसे सात सौ उनचास रुपये हमने इसकी प्राइस लगा दी, तो जब हम इसको फेसबुक या इंस्टाग्राम पे मार्केटिंग करेंगे तो ये प्रोडक्ट सात सौ उनचास रुपए का उनको दिखेगा, और जब कोई बंदा इसको ऑर्डर करेगा तो भी सात सौ उनचास रुपए ही उसको प्राइस दे देना पड़ेगा। लेकिन उसमें से चार सौ चौवालीस रुपए तो हम इसको दे देंगे और तीन सौ रुपए हमारे पास आ जाएंगे मार्जिन के रूप में। अब तीन सौ रुपए में से डेढ़ सौ रुपए हमारा मार्केटिंग मान लो और डेढ़ सौ रुपए हमारा खुद का पैसा मान लो, या फिर उसको बोल सकते हैं प्रॉफिट, आप इसको समझ सकते हैं, ठीक है। तो पर प्रोडक्ट पे आपको कम से कम डेढ़ सौ रुपए बचेगा इस वाले प्रोडक्ट पे। अब आपको क्या करना है, पुश टू shopify के ऊपर क्लिक करना है, और जैसे दोस्तों आप पुश टू shopify के ऊपर क्लिक करेंगे, हमारा ये वाला जो प्रोडक्ट है वो ऑटोमेटिकली shopify की वेबसाइट पे चला जाएगा। तो ये देखिए, हम इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, और जैसे दोस्तों आप रिफ्रेश करोगे यहाँ पे जो प्रोडक्ट है वो आपका दिख जाएगा, देखिए इस तरीके से, राइट। तो इस तरीके से आपका जो प्रोडक्ट है वो आप ऑटोमेटिकली आप अपने जो स्टोर है उसमें इंपोर्ट कर सकते हैं। अगर मान लो आपको कोई दूसरा प्रोडक्ट इंपोर्ट करना है तो मैं वापस होम पे जाता हूं और सेम प्रोसेस आपको वापस से अप्लाई करना है। जैसे मान लो हमें कोई दूसरा प्रोडक्ट चाहिए, अच्छा सा कोई प्रोडक्ट हम देख लेते हैं। जैसे मान लो ये वाला कोई कार वाला अच्छा प्रोडक्ट है तो इसको हम ऐड करना चाहते हैं, तो वन एटी थ्री रुपीज़ का ये वाला प्रोडक्ट है, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, कार वाले लोग इसको परचेज कर लेंगे। तो पहले तो इसका मटीरियल आपको डाउनलोड करना है, इस चीज़ का, इस चीज़ को मत भूलना। एक सौ तिरासी रुपये का ये, तो हम क्या करेंगे, पुश टू shopify के ऊपर क्लिक करेंगे और तीन सौ पचास रुपये डाल देंगे इसको, तीन सौ पचास रुपये या फिर चार सौ पचास रुपये भी डाल देंगे, तो दो सौ सड़सठ रुपये हमारा हो गया, या फिर इसको हम डालेंगे चार सौ अट्ठानवे रुपये, ठीक है, सॉरी चार सौ अट्ठानवे रुपये, तो हमारा तीन सौ पंद्रह रुपये हमारा पर प्रोडक्ट मार्जिन हो गया। मार्केटिंग वगैरह का बचा के सौ डेढ़ सौ रुपये इसमें भी बच जाएंगे। आप करेंगे पुश टू shopify. जैसे दोस्तों आप पुश टू shopify पे क्लिक करेंगे ये वाला प्रोडक्ट चला जाएगा। वैसे ये वाला प्रोडक्ट नहीं जा रहा है, product could not push to Shopify, please try again. तो एक बार मैं दोबारा से ट्राई कर लेता हूँ। तो ये वाला प्रोडक्ट नहीं जा रहा है, इंपोर्ट नहीं हो रहा है, कोई बात नहीं, हम क्या करते हैं कोई और प्रोडक्ट देख लेते हैं। जैसे मान को चलो ये वाला कोई प्रोडक्ट है तो इसको हम करेंगे, आ, इसकी प्राइस डाल देंगे चार सौ तिहत्तर रुपये, दो सौ रुपये हमारा मार्जिन हो गया, वर्क स्मार्ट पे हम सेलेक्ट करेंगे और पुश टू shopify. जैसे दोस्तों आप पुश टू shopify करोगे, ये वाला प्रोडक्ट भी आपका देखिए ऑटोमेटिकली आपके shopify स्टोर पे चला जाएगा। ये देखिए जा चुका है। हम एक बार इसको रिफ्रेश कर लेते हैं और यहाँ पे हम देख लेते हैं कि हमारा जो स्टोर है उसमें प्रोडक्ट आया कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो स्टोर है उसके अंदर प्रोडक्ट आ चुका है, राइट। तो प्रोडक्ट इंपोर्ट करना वो आई थिंक आ चुका होगा और यहां तक हमारा तीसरा स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं दोस्तों हम अपने अगले स्टेप पे, और अगला स्टेप है दोस्तों हमारा प्रोडक्ट को रिसर्च करना। देखिए दोस्तों, अगर आप shopify की ड्रॉप शिपिंग कर रहे हैं, shopify से ड्रॉप शिपिंग कर रहे हैं, तो आपके लिए प्रोडक्ट को रिसर्च करना सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आपको प्रोडक्ट रिसर्च करना नहीं आता तो फिर दोस्तों आप shopify पे मार्केटिंग नहीं कर सकते, सेल नहीं कर सकते और पैसा भी नहीं कमा सकते। तो देखिए प्रोडक्ट को रिसर्च करने के मैं आपको यहां पे तीन तरीके बता रहा हूं, ठीक है। उन तीनों तरीकों को आप यूज कर सकते हो। पहला कौन सा तरीका है? पहला तरीका दोस्तों हमारा रोपोसो क्लाउड। देखिए रोपोसो क्लाउड में आपको क्या करना है, आपको होम पे जाना है और यहां पे आपको रिसर्च करने के तरीके हैं। जैसे मान लीजिए अगर आप यहां पे जा रहे हैं तो आपको एक ऐसा प्रोडक्ट ढूंढना है जिसकी क्वांटिटी ज्यादा हो। जैसे मान लीजिए इन सभी प्रोडक्ट में देखिए बहुत कम क्वांटिटी है, तो अगर आप कोई ऐसा प्रोडक्ट ले भी रहे हैं जिसको अगर आप बेचना स्टार्ट कर दिया, आपने उस पर मार्केटिंग करना स्टार्ट कर दिया, तो आपके लिए पहले तो क्वांटिटी ज्यादा होनी चाहिए। जैसे ये वाला प्रोडक्ट आप देख सकते हैं, इस प्रोडक्ट की क्वांटिटी है उनसठ हजार सात सौ पचानवे, मतलब काफी ज्यादा क्वांटिटी है इस प्रोडक्ट की। तो कोई ऐसा प्रोडक्ट देखो जिसकी क्वांटिटी ज्यादा है, रेटिंग्स वगैरह भी अच्छी है और मार्केट में उसको लोग खरीद भी सकते हैं। इसी प्रकार से ये वाला प्रोडक्ट आप देख सकते हो, इसकी क्वांटिटी अच्छी है और पांच में से चार रेटिंग है। इसी प्रकार से इसकी भी देख सकते हो करीब दस हजार के समथिंग क्वांटिटी है, इसकी बारह हजार के समथिंग क्वांटिटी है। तो कोई ऐसा प्रोडक्ट आपको देखना है सबसे पहले तो जिसकी क्वांटिटी अच्छी हो, रेटिंग्स वगैरह अच्छी हो, और आपको खुद से भी ये देखना पड़ेगा कि हाँ यार इसको लग रियल में लोग खरीदेंगे या नहीं खरीदेंगे, वो आपको खुद को भी पता होना चाहिए। तो पहला तरीका आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप प्रोडक्ट बेच रहे हैं shopify से तो रिसर्च कैसे करते हैं। दूसरा एक और तरीका होता है दोस्तों, और वो होता है दोस्तों यहां पे आपके लिए फेसबुक एड लाइब्रेरी। देखिए यहां पे आपको जाना है गूगल पे और यहां पे आपको टाइप करना है फेसबुक एड लाइब्रेरी और सिंपली आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे, अब आ चुका है आपके पास यहाँ पे फेसबुक एड लाइब्रेरी। तो सिंपली आपको फेसबुक एड लाइब्रेरी में क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए दोस्तों अब आपके सामने फेसबुक एड लाइब्रेरी ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सबसे पहले तो इंडिया सेलेक्ट करना है, एड कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, और टाइप एड या फिर दोस्तों किसी भी प्रकार का और जो है टाइप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको कीवर्ड डालना है, जैसे मैं डालूंगा यहाँ पे ऑनलाइन शॉपिंग और सिंपली यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक करूंगा। आप ऑनलाइन शॉपिंग से रिलेटेड यहाँ पे कौन-कौन से ऐड चल रहे हैं वो यहाँ पे देखिए पूरा डेटा आपको दिखाएगा। तो देखिए ये कोई ऐड चल रहा है, ये कोई ऐड चल रहा है, इसी प्रकार से ये कोई ऐड चल रहा है, ठीक है। ऑनलाइन शॉपिंग के देखिए काफ़ी सारे ऐड चल रहे हैं। तो आपको यहाँ पे ये देखना पड़ेगा, जैसे ये वाला कोई ऐड देखिए, इसमें काफ़ी अच्छा ये वाला प्रोडक्ट दिख रहा है आपको। तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा फेसबुक एड लाइब्रेरी में कि ऑनलाइन शॉपिंग से रिलेटेड या फिर ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेड कौन से ऐड सबसे ज़्यादा चल रहे हैं। तो जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे ड्रॉप शिपिंग डाल देता हूँ, ठीक है, ड्रॉप शिपिंग, और मैं यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक करूँगा, ठीक है। अब जैसे दोस्तों सर्च बटन पे क्लिक करूँगा, जैसे मैं यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे मेरे पास ड्रॉप शिपिंग के ऐड आ जाएंगे, ठीक है। ये देखिए ड्रॉप शिपिंग के ऐड आ रहे हैं। और shopify अगर आप चाहो तो shopify भी यूज़ कर सकते हो, shopify, और सिंपली एंटर बटन पे क्लिक करेंगे तो shopify के जो ऐड अब जो चल रहे होंगे वो भी देखिए उससे रिलेटेड यहाँ पे हमारे सामने सब कुछ आ जाएंगे। तो आपको फेसबुक एड लाइब्रेरी पे जाके चेक करना पड़ेगा कि कौन-कौन से ऐड सबसे ज़्यादा टाइम से चल रहे हैं, ज़्यादा इस पे पैसा खर्च किया जा रहा है, वो आपको देखना पड़ेगा, सर्च करना पड़ेगा। फेसबुक एड लाइब्रेरी के ऊपर मेरा एक और अलग वीडियो है कि कैसे इस पे पूरा रिसर्च किया जाता है, वो आप देख लीजिएगा, तो आपको इसके बारे में कंप्लीट डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो दो तरीके आपको फेसबुक प्रोडक्ट रिसर्च करने के पता चल गए हैं कि कैसे प्रोडक्ट रिसर्च किया जाता है, ट्रेंडिंग प्रोडक्ट वगैरह। और इसके अलावा कुछ विनिंग प्रोडक्ट्स रिसर्च करने के कुछ गैजेट्स या टूल भी मिल जाएंगे। जैसे मैं यहाँ पे डालता हूँ winning products for drop shipping, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कुछ आपको ऐसे टूल्स भी मिल जाएंगे जहाँ से आप जो है विनिंग प्रोडक्ट्स के बारे में सर्च कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे winning product products for drop shipping tools और सिंपली सर्च बटन पे क्लिक करता हूँ। अब जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए हमारे पास कुछ टूल्स आएंगे। आ, उन टूल्स के ऊपर हम जाएंगे और हम यहाँ पे सर्च कर सकते हैं कि कौन-कौन से जो प्रोडक्ट हैं वो ट्रेंडिंग प्रोडक्ट है और उनको कैसे बेच के हम लोग पैसा कमा सकते हैं। तो इस तरीके से आपको क्या करना पड़ेगा, रिसर्च करना पड़ेगा। जितना ज़्यादा रिसर्च करोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा और उतना ही जल्दी आप जो है ड्रॉप शिपिंग में सब सक्सेस हो सकते हैं, सफलता प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ हमेशा और बोलूँगा आपको, देखिए इतनी आसानी से ड्रॉप शिपिंग बिजनेस में सफलता प्राप्त नहीं की जा सकती, तो आपको थोड़ा इसको टाइम देना पड़ेगा, पेशेंस देना पड़ेगा, तब जाके आपको इसके अंदर सफलता मिलेगी। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना, ठीक है।
तो हम वापस से चलते हैं दोस्तों हमारे डैशबोर्ड पे। डैशबोर्ड पे जाने के बाद देखिए दोस्तों, अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि हमारे कौन कौन से जो स्टेप्स हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। एक बार हम इसको रिफ्रेश करेंगे और रिफ्रेश करने के बाद देखिए दोस्तों हम यहाँ पे देखेंगे कि कौन कौन से स्टेप हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। जो बाकी स्टेप रह जाएंगे उनको हम कंप्लीट करेंगे। सबसे पहला find a product to sell, तो हमारा प्रोडक्ट यहाँ पे हमने फाइंड कर लिया है, प्रोडक्ट को हमने लिस्ट भी कर दिया है, तो इसको हम टिक कर देंगे। Add a custom domain name, तो हमने डोमेन नेम ऐड नहीं किया, इसको हम छोड़ देते हैं। कस्टमाइज योर ऑनलाइन स्टोर, हमने इसको भी कंप्लीट नहीं किया। सेट योर शिपिंग रेट्स, इसको भी हमने वैसे कंप्लीट नहीं किया। पिक ए प्लान, इसके ऊपर हम टिक कर देते हैं, हम इसको बाद में कर लेंगे। प्लेस ए टेस्ट ऑर्डर, इसको भी हम टिक कर देते हैं, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। पेमेंट प्रोवाइडर हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है और add a custom domain name हम इसको बाद में कर देंगे। अभी हमारे पास यहाँ पे दो चीजें रह गई हैं, कस्टमाइज योर ऑनलाइन स्टोर और यहाँ पे शिपिंग रेट्स वगैरह, ठीक है। तो इनको हम कंप्लीट कर लेते हैं और उसके बाद हम सीखेंगे, अगले स्टेप पे चलेंगे। स्टेप नंबर फाइव होगा और ये होगा हमारा प्रमोशन, कि हम प्रमोशन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों हम जाएंगे कस्टमाइज योर ऑनलाइन स्टोर पे और कस्टमाइज थीम्स पे क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे हम अपने स्टोर के ऊपर विजिट करके उसको थोड़ा कस्टमाइज या डिजाइन करना सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास स्टोर हमारे सामने ओपन हो चुका है। कस्टमाइज बटन पे वापस से क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों आप कस्टमाइज बटन पे क्लिक करेंगे, आप देखिए यहाँ पे आपका जो स्टोर है वो कस्टमाइज या डिजाइन होने के लिए आ चुका है। तो बहुत आसान होता है दोस्तों इस स्टोर को डिजाइन करना, कस्टमाइज करना। मैं आपको सिंपल समझा देता हूं, आप बहुत इजीली इसको खुद भी डिजाइन कर पाएंगे। देखिए सबसे पहले तो होता है आपके पास हेडर, हेडर में होता है आपका अनाउंसमेंट बार। तो अनाउंसमेंट बार दोस्तों ये वाला है, ये वाला वेलकम टू और स्टोर, ये वाला अनाउंसमेंट बार है। अगर आपको इसमें कुछ चेंजेस करने हैं तो यहाँ पे पूरा अनाउंसमेंट बार दिया गया है, इसके अंदर चेंजेस आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए इनेबल कंट्री ये वगैरह वगैरह लगाना है आपको, तो देखिए मैं इसको ऑन कर देता हूँ। थीम सेटिंग्स वगैरह आप देख सकते हैं। अगर आपको सेक्शन को रिमूव करना है तो यहाँ से सेक्शन रिमूव कर सकते हैं। मैं अनाउंसमेंट बार पे वापस जाता हूँ और इसका टेक्स्ट वगैरह अगर आपको चेंज करना है तो देखिए यहाँ से टेक्स्ट वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। वेलकम टू और स्टोर की जगह हम डालेंगे वॉक्स मार्ट, राइट, वॉक्स मार्ट डाल दिया, वेलकम टू वॉक्स मार्ट, और इसको हमने सेव बटन पे क्लिक कर दिया। अगर आपको ये नहीं रखना, मतलब हटाना है इसको, तो यहाँ पे रिमूव ब्लॉक का ऑप्शन दिया गया है जहां से इसको हटा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों वापस से बैक बटन पे प्रेस करना है। अब आता है दोस्तों आपका हेडर। हेडर में देखिए दोस्तों आपको कुछ चेंजेस करने हैं तो यहाँ पे देखिए पूरा हेडर चेंज करने का ऑप्शन दिया गया है। आप यहाँ से इजीली अपना हेडर चेंज कर सकते हैं। अगर हेडर में कुछ चेंज है, चीजें ऐड करनी है, जैसे ऐड ब्लॉक का ऑप्शन दिया गया है, अगर आपको कुछ भी ऐड करना है, सेक्शन ऐड करना है, तो यहाँ पे सेक्शन भी ऐड कर सकते हैं हेडर के अंदर। बट हेडर वैसे आपका यहाँ, यहाँ पे ऑटोमेटिकली बना हुआ होता है, इसके अंदर आप ज़्यादा दिमाग मत लगाना, अदरवाइज ये पूरा बिगड़ जाएगा आपका हेडर, ठीक है।
नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं हम। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों आपका ये वाला, इसको बोलते हैं इमेज बैनर या फिर इसको स्लाइडर भी बोल सकते हैं। तो देखिए इमेज बैनर या स्लाइडर के अंदर आप क्या क्या चेंजेस कर सकते हैं, इसके ऊपर आप एक बार क्लिक कर दीजिएगा। और जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अब आप इसको कैसे बना सकते हैं। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको ये बोलूंगा कि मैं यहाँ पे एक इमेज आपको लगा के दिखा देता हूँ। वैसा आप यहाँ पे इमेज यूज कर सकते हैं। ऐड इमेज पे मैं क्लिक कर देता हूँ और जैसे ऐड इमेज पे मैं क्लिक करूंगा, मैं डाउनलोड बटन पे क्लिक करता हूं और एक कोई आपको जो है यहाँ पे इमेज लगानी पड़ेगी, इस चीज का ध्यान रखना। बट अगर आप यहाँ पे कोई ई कॉमर्स बिजनेस कर रहे हैं ना, तो आपको खुद से एक इमेज बना के उसको लगानी पड़ेगी। तो अभी के लिए देखिए दोस्तों मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कोई एक इमेज लगा के आपको दिखा देता हूँ। जिससे फॉर एग्जाम्पल ये वाली इमेज हम ले लेते हैं, इसको मैं यहाँ पे अपलोड करता हूँ और यहाँ पे जैसे इसको हम अपलोड करेंगे, ये वाली इमेज देखिए यहाँ पे अपलोड हो चुकी है। अपलोड होते ही दोस्तों यहाँ पे इसको हम डन बटन पे क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों डन बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो इमेज है वो अपलोड हो जाएगी। ये देखिए हमारी इमेज अपलोड हो चुकी है। अगर आप चाहो तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, आपका जो प्रोडक्ट है, ठीक है, जो आपका प्रोडक्ट है उनकी इमेजेस भी आप यहाँ पे लगा सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। जैसे मैं यहाँ पे चेंज पे क्लिक करता हूँ एंड सेलेक्ट फ्रॉम लाइब्रेरी पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे देखिए आपके जो प्रोडक्ट हैं उनकी इमेजेस भी यहाँ पे आ चुकी है। तो आप चाहो तो इन इमेजेस को भी आप अपनी स्लाइडर में यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखिए दूसरी इमेज अगर आप चाहो तो लगा सकते हो एंड यहाँ पे आप बैनर हाइट्स भी देख सकते हो, स्मॉल कर दीजिएगा इसको तो स्मॉल में थोड़ा अच्छा लगेगा एंड इसके अकॉर्डिंग फिर आपको अपनी इमेज बनानी पड़ेगी, राइट। उसके बाद दोस्तों इसके अंदर और कुछ चेंजेस करना है तो वो आप सारे चेंजेस यहाँ पे देख सकते हो। सेंटर में रखना है, राइट में रखना है, लेफ्ट में रखना है, किधर आपको रखना है ये वाला, वो सब चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हो और इसको एक बार सेव जरूर कर दीजिएगा यहाँ पे। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पे आपका ये जो टेक्स्ट दिख रहा है ना इसके अंदर, ये टेक्स्ट आप कैसे चेंज करेंगे। जैसे इस टेक्स्ट पे आप क्लिक करोगे, देखिए वेलकम आ चुका है आपके पास यहाँ पे, वेलकम टू वॉक स्मार्ट हम कर देते हैं, जैसे welcome to walk smart, right. और यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपका जो है टेक्स्ट ऐड हो गया। यहाँ पे देखिए आप इसकी हेडलाइन भी डाल सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं स्मॉल रखनी है, मीडियम, लार्ज, एक्स्ट्रा लार्ज, कौन सी रखनी है आपको वो भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपको ये बाय नाउ बटन दिख रहा है, इसको भी आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, बाय नाउ की जगह परचेज नाउ या फिर और कुछ चेंज करना आपको कर सकते हो। इसके अंदर आप कौन से प्रोडक्ट को ऐड करना चाहते हो वो भी ऑप्शन दिख रहा है। जैसे मान लीजिए मुझे ये वाला प्रोडक्ट ऐड करना है तो इस प्रोडक्ट को मैं यहाँ पे इजीली ऐड कर सकता हूँ और इसको दोबारा से सेव बटन पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ तक आई थिंक आपको कोई डाउट नहीं होगा। एंड ये आपका जो स्लाइडर है वो बन के रेडी हो चुका है। स्लाइडर बनते ही दोस्तों आपके पास नेक्स्ट स्टेप आता है ये वाला, जिसको बोलते हैं फ्यूचर कलेक्शन। देखिए इनको वैसे बोल सकते हैं आप प्रोडक्ट स्लाइडर बोल सकते हैं। ये वाला जो है इमेज स्लाइडर होता है और ये वाला होता है, इसको बोलते हैं हम लोग प्रोडक्ट स्लाइडर, जिसमें हम प्रोडक्ट्स वगैरह को दिखाते हैं लोगों को, राइट।
तो अब प्रोडक्ट्स स्लाइडर्स वगैरह को कैसे बनाते हैं और ये वाला जो आपका जो आ, क्या बोलते हैं इसको, जो स्टोर है ना वो छोटा दिख रहा है, मतलब बहुत छोटा दिख रहा है। तो हम इसको बड़ा भी बनाएंगे, मल्टीपल यहाँ पे प्रोडक्ट स्लाइडर भी ऐड करेंगे और कुछ और तरीके से अच्छे से डिजाइन करने की कोशिश करेंगे ताकि थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगे हमारा स्टोर, राइट। तो देखिए कैसे डिजाइन करना है। जैसे मान लीजिए हम इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं, इसके ऊपर जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे आ रहा है फ्यूचर कलेक्शंस। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप इसको चाहो तो यहाँ पे ऐड कर सकते हो न्यू कलेक्शन, ठीक है, न्यू कलेक्शन या फिर जो चाहो तो हॉट कलेक्शन, जो भी आपको रखना है। एंड इसको एक बार बोल्ड जरूर कर दीजिएगा, ये देखिए बोल्ड हो चुका है यहाँ पे। एंड इसको भी आप चाहो तो स्मॉल से कैपिटल कर दीजिएगा। हाइट अगर आपको रखनी है, हेडलाइन चेंज करना है आप तो यहाँ पे आप कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन वगैरह लिखना है तो वो भी लिख सकते हो, बट uh, कुछ मैं यहाँ पे चेंज नहीं करूंगा। एंड यहाँ पे दोस्तों कलेक्शन ऑप्शंस भी आ रहा है, अगर आप चाहो तो इसके अंदर कलेक्शन चेंज भी कर सकते हो। मैं आपको बता दूंगा कि कलेक्शन क्या होता है, कैसे चेंज किया जाता है, राइट। इसके अलावा अगर आपको यहाँ पे और कुछ चीज़ें देखनी है, जैसे आप वेंडर शो करवाना चाहते हो तो वो भी देख सकते हो, सेकंड इमेज आप दिखाना चाहते हो इसमें तो देखिए वो भी आप कर सकते हो। प्रोडक्ट्स की रेटिंग आपको दिखानी है तो देखिए प्रोडक्ट रेटिंग का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे दिख रहा है। कुछ चेंजेस अगर आपको करना है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। एंड प्रोडक्ट कितने दिखने चाहिए यहाँ पे मैक्सिमम, वो भी आप यहाँ पे देखिए देख सकते हो। Number of column on desktop, ये भी आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है, सेव बटन पे दोबारा से क्लिक करना है। जैसे सेव बटन पे क्लिक करोगे ये आपका जो स्लाइडर है प्रोडक्ट स्लाइडर वो बनके रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों हम थोड़ा सा नीचे डिजाइन करेंगे इस आ, पूरी वेबसाइट को, स्टोर को, ताकि ये अट्रैक्टिव लगे और जब भी कोई बंदा हमारे पास आए स्टोर पे तो उसको परचेजिंग करने में आसानी हो, राइट। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे देखिए फ्यूचर कलेक्शन के नीचे ऐड सेक्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए मल्टीपल ऑप्शन आते हैं, आपके पास सत्रह सेक्शन हैं, सत्रह में से कोई भी चाहो तो आप ऐड कर सकते हो। जैसे सबसे पहला आता है फ्यूचर कलेक्शन, उसके बाद आता है फ्यूचर प्रोडक्ट्स, यहाँ पे फ्यूचर कलेक्शन लिस्ट आती है, टेक्स्ट आते हैं दोस्तों, इमेज विद टेक्स्ट आता है, बैनर इमेजेस आती हैं, स्लाइडर आता है, मल्टीपल ऑप्शंस आपके पास आते हैं। बट अकॉर्डिंग टू मी देखिए जो बेस्ट है और वो ये है, ये वाला, ये आ, देख सकते हैं कलेक्शन सेटिंग्स, कलेक्शन लिस्ट। तो मैं कलेक्शन लिस्ट ऐड कर देता हूं और यहाँ पे तीन की जगह मैं इसको कर दूंगा चार, ठीक है। तो चार कलेक्शंस वगैरह को हम यहाँ पे ऐड कर देंगे, ठीक है। ऑल कलेक्शंस इसको पहले तो हम यहाँ पे डालेंगे ऑल कलेक्शंस, राइट, और इसको हम ऑल कलेक्शंस को भी हम करेंगे यहाँ पे बोल्ड, राइट। इस तरीके से हम इसको बोल्ड कर देंगे, थोड़ा अट्रैक्टिव लगेगा। अगर आपको कुछ इसके अंदर चेंज करना है, जैसे इनेबल व्यू ऑल बटन्स आपको दिख रहा है तो आप इसको इनेबल कर सकते हो। एंड और कुछ चेंजेस करने हैं तो कर सकते हो। मैं इसको एक बार यहाँ पे सेव कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों हम दोबारा से बैक बटन पे जाएंगे और यहाँ पे देखिए ऐड सेक्शन पे वापस से क्लिक करेंगे और हम फ्यूचर कलेक्शन फिर से ऐड करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो एक और कलेक्शन यहाँ पे ऐड हो गया। तो इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं, हमारा जो स्टोर है उसको और बड़ा बना रहे हैं और देखिए इस तरीके से हमारे स्टोर को हम लोग डिजाइन कर रहे हैं।
अब एक चीज का ध्यान रखना दोस्तों, यहां पे देखिए इस कलेक्शन के अंदर तो ये प्रोडक्ट ऐड हो गया, इस कलेक्शन के अंदर दोस्तों कोई भी प्रोडक्ट अभी ऐड नहीं है। तो इस कलेक्शन के अंदर कैसे प्रोडक्ट ऐड किया जाता है, सबसे पहले तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड ऊपर वाला जो है न्यू कलेक्शन है तो इसको हम दे देंगे हॉट कलेक्शन, ठीक है, हॉट डालेंगे यहाँ पे और इसके कलेक्शन के अंदर हम लोग इसको स्मॉल से बड़ा बनाएंगे और इसको हम लोग यहाँ पे बोल्ड कर देंगे हॉट कलेक्शन को, ठीक है। हेडलाइन वगैरह कुछ चेंज करना है तो आप कर सकते हो। Show collection description from admin, तो ये हम इसको छोड़ देंगे। And enable carousel on desktop, अगर आप चाहो तो इसको इनेबल कर सकते हो, तो ये क्राउज कर, करने लग जाएगा। एंड उसके बाद show secondary image on hover, show vendor, show ratings, ये वगैरह सब कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे दिखानी है, राइट। तो ये सब कुछ हो गया। अब आपका यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करना है। अब यहां पे देखिए प्रोडक्ट कैसे ऐड करना है। प्रोडक्ट ऐड करने के लिए देखिए दोस्तों क्या करना पड़ेगा, जैसे हॉट कलेक्शन के नाम से हमने यहाँ पे बनाया है, हमारा कलेक्शन बनाया है, तो हम यहाँ पे इसको हॉट कलेक्शन को कॉपी करेंगे। हम जाएंगे दूसरे टैब पे और दूसरे टैब को एक बार हम यहाँ पे वापस से होम पे जाएंगे एंड प्रोडक्ट्स पे जाएंगे हम लोग, ठीक है, सॉरी उससे पहले हम कलेक्शन पे जाएंगे, प्रोडक्ट्स पे जाके हम जाएंगे कलेक्शंस पे। अब यहाँ पे एक नया कलेक्शन बनाएंगे हम लोग, न्यू कलेक्शंस पे जाएंगे, क्रिएट कलेक्शंस पे, और हमने यहाँ पे जो नाम कॉपी किया था उसको डालेंगे हॉट कलेक्शन, राइट। हम डाल रहे हैं यहाँ पे हॉट कलेक्शन, ठीक है। तो ये हमारा एक नया कलेक्शन बना रहा है जिसके अंदर हम और प्रोडक्ट ऐड करेंगे। तो हॉट कलेक्शन बनाया हमने, इसको सेव किया एंड वापस से अब जाएंगे हम लोग प्रोडक्ट्स पे। अब प्रोडक्ट्स पे जाने के बाद देखिए, जैसे मान लीजिए हम दोनों इन प्रोडक्ट्स को कलेक्शन में ऐड करना चाहते हैं हॉट कलेक्शन में, तो हम यहाँ पे इन दोनों प्रोडक्ट्स को टिक कर लेंगे और यहाँ पे देखिए मोर एक्शंस पे जाके हम यहाँ पे कलेक्शन में ऐड कर देंगे इनको। देखिए मोर एक्शंस पे जाके ऐड कलेक्शन का ऑप्शन आ रहा है एंड यहाँ पे हॉट कलेक्शन पे क्लिक किया और इसको सेव बटन पे क्लिक कर दिया। जैसे सेव बटन पे क्लिक करोगे, आप वापस से यहाँ पे आओ, देखिए अब इसको हम रिफ्रेश करते हैं। जैसे दोस्तों आप इसको रिफ्रेश कर दोगे, यहाँ पे देखिए आपका जो हॉट कलेक्शन है उसके अंदर और कुछ नए प्रोडक्ट्स भी ऐड हो जाएंगे ऑटोमेटिकली, ठीक है। थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं, इंटरनेट का इश्यू हो रहा है, ठीक है। तो ये देखिए वापस से हमारा स्टोर ओपन हो गया। इसके अंदर यहाँ पे एक प्रोडक्ट लिस्ट है और इसके अंदर यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग हॉट कलेक्शंस पे वापस से जाएंगे एंड यहाँ पे हम जाके कलेक्शन ऐड करेंगे, section and hot collection, right, और इसको हम सेलेक्ट कर देंगे। और ये देखिए हॉट कलेक्शन के जो प्रोडक्ट थे वो हमारे पास आ चुके हैं। तो जब भी आप, आप यहाँ पे प्रोडक्ट ऐड करेंगे तो कलेक्शन वाइज आप ऐड करिएगा। जैसे अगर आप न्यू कलेक्शन में ऐड करेंगे तो यहाँ पे प्रोडक्ट वो लिस्ट हो जाएगा और हॉट कलेक्शन में प्रोडक्ट ऐड करेंगे तो वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली प्रोडक्ट जो है लिस्ट हो जाएगा। एंड यहाँ पे जो आपके कलेक्शंस हैं उनको भी आप बना सकते हैं। जैसे सेलेक्ट कनेक्शन पे क्लिक कर रहा हूं तो यहाँ पे होम आ गया, होम कलेक्शन देखिए ये हो गया। हॉट कलेक्शन ऐड कर रहा हूं तो हॉट कलेक्शन ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो पहले मैं होम कलेक्शन कर देता हूं, दूसरे में जा रहा हूं, फिर सेलेक्ट कर रहा हूं कलेक्शन और यहाँ पे देखिए हॉट कलेक्शन ऐड कर रहा हूं। एंड तीसरे में देखिए वापस से सेलेक्ट कलेक्शन कर रहा हूं और यहाँ पे हॉट सेलिंग वाले कर रहा हूं। अब सेलेक्ट बटन पे मैं क्लिक कर दूंगा। अब इनमें देखिए दोस्तों क्या होगा कि कि जब भी मान लीजिए मैं हॉट सेलिंग वाले पे क्लिक करूंगा ना, तो हॉट सेलिंग वाले जो प्रोडक्ट है वो मेरे पास ओपन हो जाएंगे यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, आपका जो प्रोडक्ट सॉरी मतलब आपका जो स्टोर है उसको डिजाइन करना है। और स्टोर डिजाइन करने के बाद देखिए मैं आपको एक चीज हमेशा बोलूंगा कि जितना आप प्रैक्टिकल करेंगे और जितना आप ज्यादा इस पे प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज्यादा जो है आपका स्टोर अच्छा बनेगा, आपका एक्सपीरियंस और नॉलेज ज्यादा ऑटोमेटिकली बढ़ेगा। प्रैक्टिस नहीं करोगे तो कुछ भी आपको नहीं सीखने को मिलने वाला, यहाँ पे इस चीज का ध्यान रखना। अब देखिए फाइनली आपका जो स्टोर है वो इस तरीके से दिखने लग गया है। देखिए यहाँ पे आपका पूरा हेडर आ रहा है, यहाँ पे आपका जो है वेलकम बार आ रहा है, यहाँ पे आपका स्लाइडर बनाया है मैंने, एंड यहाँ पे आपका कलेक्शन है, ये यहाँ पे भी आपके ऑल कलेक्शंस है, और नीचे देखिए एक और कलेक्शन हमने बनाया है। तो इस तरीके से हमने कुछ हमारे स्टोर को डिजाइन किया है। एंड अब आप बाकी जो प्रोडक्ट ऐड करोगे उनको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो, और सेक्शन भी आप चाहो तो यहाँ पे ऐड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जैसे मैं यहाँ पे जा रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे हम जाते हैं कस्टमाइज, वापस से कस्टमाइज पे जाते हैं और कुछ और सेक्शन वगैरह ऐड करने हैं ना, तो और सेक्शन भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। नीचे स्क्रॉल डाउन करिएगा और यहाँ के बाद आप देखिए ऐड सेक्शन पे क्लिक करोगे तो कुछ भी आपको नया ऐड करना है तो यहाँ पे नया ऐड कर सकते हो और बड़ा बना सकते हो आप अपने स्टोर को और अच्छा बना सकते हो। इसके अंदर कलर ग्रेडिंग वगैरह, कलर कस्टमाइजेशन वगैरह करने करना ताकि आपका ये जो स्टोर है वो थोड़ा अट्रैक्टिव और अच्छा लगे और लोग जब भी इस पे आए तो वो प्रोडक्ट को परचेज करने की कोशिश करें, राइट। प्रोफेशनल लगना चाहिए मेनली स्टोर। आपका गोल ये होना चाहिए कि आपका जो स्टोर है वो थोड़ा प्रोफेशनल लगना चाहिए ताकि लोग इस पे आए तो वो आपका प्रोडक्ट परचेज करें, राइट। फेक कोई भी स्टोर नहीं लगना चाहिए। देखिए अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं दोस्तों, स्टोर डिजाइन से रिलेटेड आई थिंक आपको कोई डाउट नहीं रहा होगा। अब हमारा लास्ट स्टेप और रह गया है इसके अंदर, और स्टेप नंबर फाइव है जिसके अंदर हम बात करते हैं अबाउट प्रमोशन, कि हम प्रमोशन कैसे करते हैं shopify dropshipping से। अगर आप पैसे कमाना चाहते हो और shopify dropshipping से रियल में अर्निंग करना चाहते हो तो इसका प्रमोशन कैसे करना होता है। देखिए दोस्तों, आप यहाँ पे अपने डैशबोर्ड पे आते हैं, shopify के डैशबोर्ड पे, तो मैंने स्टार्टिंग में ही आपको दो एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल करवाए थे। पहला एप्लीकेशन था दोस्तों यहाँ पे गूगल और यूट्यूब का। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए यूट्यूब और गूगल का जो सेटअप करने का ऑप्शन है वो यहाँ पे आता है। तो यहाँ पे जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे ना, ऑटोमेटिकली क्या होगा कि जो आपका गूगल एड्स है वो आपके shopify एड अकाउंट के साथ कनेक्ट हो जाएगा। गूगल मर्चेंट और गूगल एड्स वो ऑटोमेटिकली आपके shopify अकाउंट के साथ कनेक्ट होंगे और फिर यहां से आपको प्रोडक्ट की मार्केटिंग करनी है। गूगल एड्स कैंपेन कैसे बनते हैं उसके ऑलरेडी मैंने वीडियोस डाल रखे हैं, आप मेरे चैनल पे जाके देख लेना, मैंने ऑलरेडी सब पे वीडियोस डाल रखे हैं। तो मार्केटिंग के लिए पहला जो तरीका है ना, पहला जो तरीका है वो है दोस्तों आपके लिए गूगल एड्स, क्योंकि यहां से आपकी सेल आती है और आपको रिजल्ट भी अच्छे देखने को मिलते हैं, बट थोड़ा कॉस्टली होता है, इस चीज का ध्यान रखना।
दूसरा एक और है, और ये है हमारे ऐप्स में जाने के बाद दोस्तों यहां पे आपको टाइप करना है फेसबुक और इंस्टाग्राम। देखिए फेसबुक और इंस्टाग्राम वाला भी मैंने आपको इंस्टॉल करवाया था, इसको एक बार पिन कर देता हूं। एंड फेसबुक और इंस्टाग्राम वाला भी देखिए यहां पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आ चुका है। तो जैसे इसको सेटअप आप करेंगे ना, ये आपका जो एड सॉरी shopify का जो आपका स्टोर है वो ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली फेसबुक के साथ कनेक्ट हो जाएगा। जो फेसबुक एड अकाउंट होता है आपका उसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद फिर आप इजीली फेसबुक के माध्यम से अपना जो ये shopify का स्टोर है, इसके जो प्रोडक्ट हैं उनको आप मार्केटिंग कर सकते हो, प्रमोशन कर सकते हो और वहां से भी आप सेल लेके आ सकते हो। एंड हमेशा एक चीज का ध्यान रखना, Facebook and Instagram cost effective है, रिजल्ट भी अच्छा प्रोवाइड करते हैं और ज्यादातर मार्केटिंग करने के लिए मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप फेसबुक और इंस्टाग्राम पे मार्केटिंग करो shopify dropshipping की। यहां से रिजल्ट आएंगे, सेल आएगी और उसके बाद आपको पैसे भी मिलेंगे। फेसबुक का कैंपेन कैसे बनता है उसके भी मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियो डाल रखे हैं, इनके प्लेलिस्ट भी बना रखे हैं, जाके आप देखो, सीखो और उसके बाद आप ये सारी चीजें करो। मैं आपको एक चीज और बोलूंगा इस वीडियो में, कम से कम दोस्तों dropshipping से अगर आप पैसे कमाना चाहते हो ना तो थ्री टू सिक्स मंथ आप इसको सीखो, तब जाके आप dropshipping में सफलता प्राप्त कर सकते हो। अदरवाइज आपको ऐसा लगता है कि एक दिन में आपका काम हो जाएगा, दो दिन के बाद आपको पैसे आएंगे और तीसरे दिन आप करोड़पति बन जाएंगे, तो वो आप अपने दिमाग से निकाल दो, क्योंकि ऐसा किसी भी बिजनेस में नहीं होता। आपको घंटों महीनों मेहनत करनी पड़ती है किसी भी बिजनेस से अगर आपको पैसे जनरेट करने, राइट। तो आज का ये complete video था दोस्तों, एंड आई होप आपको dropshipping से रिलेटेड आज इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। कुछ भी डाउट है मुझे कमेंट करना, मैं आपको सवालों के जवाब देने की जरूर कोशिश करूंगा। एंड यस, अगर आपने पूरा वीडियो देखा है इस वीडियो को तो full video अपनी सिटी का नाम और अपना नाम जरूर टाइप करना। मैं आपके लिए एक ऑफर भी दे रहा हूं, अगर आपने पूरा वीडियो देखा है और आप shopify dropshipping को, गूगल एड्स को, Facebook ads को कंप्लीट सीखना चाहते हैं तो इसका ऑलरेडी कोर्स भी मैंने बना रखा है shopify dropshipping का। प्राइस है चौदह सौ निन्यानवे रुपए, लेकिन अगर आपने पूरा देखा है तो मैं आपको एक कूपन कोड दे रहा हूं, उसका नाम है D M G four double nine. आप इस कूपन कोड को अप्लाई करना और उसके बाद आपको चार सौ निन्यानवे रुपए का डिस्काउंट मिलेगा। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो मेरी टीम को कॉल करना, नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, यहां पे स्क्रीन पे भी नंबर आ रहा होगा, इनको कॉल करो और shopify के कोर्स के बारे में जानकारी ले सकते हो, उसके बाद परचेज कर सकते हो, कंप्लीट सीख सकते हो और shopify dropshipping business को शुरू करके इसमें करियर बना सकते हो, इससे पैसे कमा सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आप मेरे और वीडियोस लगातार देखना चाहते हैं, आप Shopify dropshipping, digital marketing, affiliate marketing, dropshipping, Facebook ad, Google ad, affiliate marketing, बहुत सारी चीजें फ्री में सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, बेल आइकन बटन को प्रेस करना एंड यस, अगर आज का वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना मत भूलना। आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आज की इस वीडियो को पूरा देखने के लिए मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।